आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे अक्टूबर ट्वेल्थ का bank Nifty का एनालिसिस और देखेंगे अक्टूबर 13 की क्या प्रक्रिया होनी चाहिए। साथ ही साथ में जो Finance Minister ने हमारी गुड न्यूज शेयर की है उसका भी विश्लेषण करेंगे। तो चलकर सबसे पहले अगर हम देखें कि इसकी प्रक्रिया क्या हो रही है तो उसके बारे में हम आपसे बात करेंगे। सबसे पहले आइए चलकर शुरुआत करते हैं हम लोग कि आगे की क्या प्रक्रिया हो सकती है इस निफ्टी के अंदर, bank Nifty के अंदर। तो अगर देखें आज का जो प्रक्रिया हुई है bank Nifty की अक्टूबर सीरीज की देखें तो बंद होते होते वो 23,769 पर बंद हुई है। यहां पर देखेंगे अगर वॉल्यूम तो 72 लाख के वॉल्यूम हैंड एक्सचेंज हुए हैं और जो इसका लो बना था वो 23,588 का और हाई जो बना है 24,217 का। अगर ये चीज आप इसको 15 मिनट के चार्ट पर देखें तो शुरुआत ऑलमोस्ट फ्लैट हुई, पहली 15 मिनट में बहुत लंबी ग्रीन कैंडल बनाई और अगले एक घंटे में उसने उसका लो तोड़ दिया था। तो ये एक बहुत अच्छा साइन था कि यहां पर आप शॉर्ट कर सकते हैं। आपने शॉर्ट किया होगा 24,000 के आसपास और वहां से आपको देखिए आराम से 400 पॉइंट तक का बेनिफिट मिल गया है। यहाँ पर 23,600 के आसपास गया है लो, फिर यहाँ से उसने थोड़ा सा अप मूव दिखाने की कोशिश की है, रिकवर किया है, पर ओवरऑल नेगेटिव था। जैसे निफ्टी पॉजिटिव बंद हुआ है, bank Nifty यहाँ पर थोड़ा नेगेटिव है। तो ये ध्यान रखिए, bank Nifty जनरली लीड करता है, चाहे डाउनफॉल हो चाहे अपराइज हो, bank Nifty हमेशा लीड करता है। तो हो सकता है ये यहाँ पर थोड़ा सा अभी आगे के लिए आपको सतर्क करने की कोशिश कर रहा है। आइए चलकर कुछ डिटेल पता करते हैं इसके बैंक के बारे में। तो जो चढ़ने वाले शेयर हैं बहुत कम थे और बहुत कम परसेंटेज, कोई भी एक परसेंट से ज़्यादा नहीं चढ़ा है। आईसीआईसीआई बैंक जो है वो 400 के ऊपर मेंटेन किया, जो अच्छी बात है, एक पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट ऊपर। Bandhan Bank 327 जो भी पॉइंट सिक्स थ्री के आसपास ऊपर, और एसबीआई बैंक जो है वो 200 के लेवल के आसपास पहुंचा हुआ है। एसबीआई का हमने वीडियो भी अपलोड किया था जहां पे शायद लग रहा है थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग हो गई है। वहीं गिरने वाले शेयरों में बैंक ऑफ बड़ौदा 5% के आसपास गिरा है, 41 रुपीस के आसपास। आरबीएल बैंक करीब एक सौ चौहत्तर रुपए के आसपास गिरा है और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक जो है वो 31 रुपए के आसपास गिरकर बंद हुआ है। तो ये एक प्रक्रिया चल रही है जो आगे आने वाले टाइम के लिए इसको अच्छा काम करा सकती है। यहाँ पर थोड़ा सा हो सकता है आपको सतर्क होने की जरूरत है। तो अगर चार्ट पर देखें तो एक, एक रेड कैंडल बनी है जिसका एक्चुअली हाई जो है वो प्रीवियस कैंडल के हाई के से भी ज़्यादा है। तो ये एक छोटा सा कंफ्यूजिंग टाइप से सिस्टम है। ऊपर गया था पर वहां से सप्लाई आई और नीचे इसने लो नहीं तोड़ा है। तो कल का दिन बहुत क्रिटिकल हो जाएगा देखने के लिए कि आगे इसकी क्या प्रक्रिया हो सकती है और हम क्या कर सकते हैं इस समय यहाँ पर। यहीं पे अगर देखेंगे हम बुलिंजर बैंड के बेसिस पर ये थोड़ा सा ओवरबोर्ड जोन में आ गया। पिछले दो दिनों तक इसने थोड़ा थोड़ा पोर्शन इसका कैंडल के बाहर निकला है। तो यहाँ से हो सकता है छोटा सा एक रिट्रेस करे, एक वेव बी बनाए, फिर ऊपर जाए। देखिए यहाँ बहुत अच्छी इसने वेव ए बनाई है। ये यहाँ से अगर रिट्रेस करेगा बी के लिए तो वो अच्छा साइन रहेगा और फिर ये ऊपर जाने की कोशिश करे तो ये एक, एक लॉन्ग टर्म के लिए अपना लाइफ टाइम हाई अचीव कर सकता है।
इस मोमेंटम के साथ में। सब कुछ पॉजिटिव मिल रहा है। Finance Minister का अनाउंसमेंट पॉजिटिव आया, आरबीआई का अनाउंसमेंट पॉजिटिव आया है, गवर्नमेंट स्टिमुलस हो सकता है आए आने वाले टाइम के लिए, तो यहाँ से काफी अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम हो सकता है आगे आने वाले टाइम के लिए। अब अगर देखें मैकडी के बेसिस पर, मैकडी के बेसिस पर इसने क्लियर कट एक बाई सिग्नल मेंटेन किया हुआ है। अब अगले आने वाले दिनों में देखना होगा कि ये गैप कम हो रहा है कि ज्यादा हो रहा है, उससे बहुत फर्क पड़ता है। अगर हम कुछ और चीज बात करें इसके बारे में तो देखिए आज पावरफुल तो बुल्स का था, पर इतना ज्यादा स्ट्रांगनेस नहीं थी पावर में वहां पर, स्पेशली bank Nifty में। निफ्टी में थोड़ी पावर दिखाई, पर bank Nifty में ज्यादा पावर नहीं दिखाई है। और हम बात करेंगे कल के लिए क्या भी करना है। तो टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पर अभी यहाँ पर थोड़ा सा पॉज या कंसोलिडेशन जोन कह सकते हैं, इसके बेसिस पर यह लग रहा है। हम लोग निफ्टी और bank Nifty के एक्टिव ट्रेड खुद करते हैं फ्यूचर एंड ऑप्शन में, और ये पेड सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं eight thousand rupees per month के बेसिस पर। अगर आपको ये सर्विस चाहिए तो मेल ड्रॉप कर सकते हैं, we will be more than happy to assist you. And please consult financial adviser before investing in trading. अब अगर दो की इंफॉर्मेशन की बात की जाए, सबसे पहले तो Finance Minister की न्यूज़ है, तो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए तो बहुत अच्छी बात है। अभी देखिए हमारे यहाँ दशहरा शुरू होने वाला है, नवरात्रि फेस्टिवल शुरू हो जाएंगे अगले हफ्ते से, तो उसके चलते हुए आगे आने वाले टाइम में इन्होंने गवर्नमेंट के लिए अनाउंस किया कि फेस्टिव सीजन में वो लोग एडवांस लोन अप्लाई कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। एडवांस सैलरी या जिस तरह से भी उनको हेल्प करनी है, क्रेडिट लाइन मिल जाएगी उनको, जो कि एक अच्छा काम है, उससे कंजम्पशन ग्रो करेगी। और साथ ही साथ में उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट्स को एक 50 साल का इंटरेस्ट फ्री लोन देने का प्रोविजन किया है, जो कि एक अच्छी प्रक्रिया है, करीब करीब 12,000 करोड़ के आसपास की। और 25,000 करोड़ के आसपास उन्होंने एक स्पेशल अरेंजमेंट किया है, जिसमें construction of roads, villages, other construction activities, food distribution, ये सब के लिए है। तो इससे थोड़ा सा कंजम्पशन में प्रॉफिट मिलेगा आगे आने वाले टाइम के लिए। तो ये एक अच्छी न्यूज़ समझी जा सकती है। इससे आज के जो हमारा एक्टिविटी उससे लेसन क्या लर्न हुआ कि अगर आप थोड़े से ऊपर लेवल पर जा रहे हैं और आप ओवरबॉट जोन में हैं, तो वहां पर थोड़ा शॉर्टिंग करने में एक अच्छा अनुभव लग सकता है, प्रॉफिट मिल सकता है। हमने वीकेंड पे बताया था आपको bank Nifty शॉर्ट करनी चाहिए, हमने लेवल बताए थे, वो लेवल सारे बन गए थे। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो एक बार प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, और अगर आपने हमारा पुराना वीडियो देखा है तो उसके बारे में कमेंट भी बताइए कि आपने देख कर क्या प्रॉफिट किया है कि नहीं किया है। अब जो तीन की फैक्टर्स हैं हमारे लिए आने वाले टाइम में, Finance Minister का जो 50 साल का लोन है वो एक तरह से तो पॉजिटिव देखा जा सकता है कि स्टेट गवर्नमेंट को इंटरेस्ट फ्री लोन मिल रहा है ताकि वो सेंटर से अपना अपना आगे की फ्यूचर ग्रोथ का काम कर सके, तो इससे एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा। तो ये थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए बेनिफिट है, पर स्टॉक मार्केट को इतना लंबा नहीं दिखता है। स्टॉक मार्केट को चाहिए अभी क्या तुम मुझे पैसा दे रहे हो, क्या स्टिमुलस पैकेज आ रहा है, तो वो इतना अट्रैक्टिव नहीं है अभी ये वाला ऑफर। तो इनकी एक्सपेक्टेशन जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा रहती है। और बैंकिंग सेक्टर में क्या स्पेशल पैकेज मिलेगा ये इंटरेस्टिंग रहेगा आगे bank Nifty के एक्टिव करने के लिए। अगर कोई लैक ऑफ Any stimulus might bring down the banking sector. तो आप ध्यान रखिए इस बात को, बहुत एक्सपेक्टेशन है कि आगे आने वाले टाइम के लिए यहाँ पर हो सकता है कंसोलिडेशन हो जब तक आपका एक नया स्टिमुलस पैकेज ना अनाउंस किया जाए। तो ये एक्सपेक्टेशन बन रही है अभी ट्रेडिंग सर्कल में कि यहाँ पर स्टिमुलस पैकेज अनाउंस होगा। अब चलकर जब हम option chain analysis करते हैं bank Nifty की, bank Nifty की वीकली option chain है, तो अगर इसमें देखें सबसे पहले कि सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पर खड़ा है, तो देखिए दोस्तों आज की एक्टिविटी के बाद में जो सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट खड़ा है वो खड़ा है चौबीस हजार के लेवल पर, जहां से इसने रिट्रेस किया है। तो ये शॉर्ट टर्म के लिए इस हफ्ते के लिए हो सकता है यहाँ पर ये रेजिस्टेंस की तरह से काम करे, और यहीं पर आज सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट भी ऐड हुआ है, तो ये एक हो सकता है नियर टर्म के लिए एक अच्छा पैटर्न बन रहा है, यहाँ पर हो सकता है रेजिस्टेंस की तरह से काम करे। अगर यहाँ इसके आसपास आता है तो हो सकता है आपको शॉर्टिंग करने में फायदा मिले। और वहीं अगर देखें कहाँ पर इसकी सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट है पुट की साइड में, तो ये है बाईस हजार, तेईस हजार पाँच सौ का। तो एक बहुत नैरो रेंज बन गई है अभी यहाँ पर, एक कश्मकश चलेगी बुल्स और बियर्स के बीच में। बुल्स चाहेंगे कि वो 23,500 को डिफेंड करें और बियर चाहेंगे कि वो तेईस हजार, सॉरी, चौबीस हजार को डिफेंड करें। अब दोनों तो सही नहीं हो सकते हैं, एक्सपायरी इतनी क्लोज रेंज में तो नहीं होगी अभी, अभी तो हमारा 3 दिन का काम बाकी है। तो या तो नीचे की तरफ को बुल्स हटेंगे पीछे या फिर बियर्स को ऊपर ले जाने में थोड़ी दिक्कत होगी यहाँ से। तो जैसा भी होगा we will keep you posted, we will analyse this video series going forward, क्योंकि हमें मालूम है कुछ व्यूअर्स इसके इंटरेस्टेड हैं और हम खुद से ट्रेड करते हैं, तो हम इसका अपना समीक्षा भी बताएंगे। अब आपकी कल की तैयारी कैसे होगी, देखिए कल की तैयारी के हम बताते हैं आपको यहाँ पर। तो उससे पहले अगर हम बता दें दोस्तों, हम लोगों ने अपनी रात के लिए कोई पोजीशन नहीं लेकर रखी है। इंटरनेशनल मार्केट थोड़े से नेगेटिव बायस थे, हमारे कोरोना केसेस अभी कंट्रोल में नहीं है, जब तक वैक्सीन नहीं आती तब तक ये नेगेटिव रहेगा, तो ओवरनाइट पोजीशन ले जानी हमने ठीक नहीं समझी इस इस केस में। तो अब आपको करना क्या है कि आपको अगर यहाँ से कल के लिए हम तरीका बताएं तो देखिए कल के लिए आप फिर से शॉर्ट गेम खेल सकते हैं और कल का जो शॉर्टिंग का लेवल रहेगा वो रहेगा करीब करीब 23,950 के आसपास का। तो यहाँ पर आप शॉर्ट कर सकते हैं कल को। इसका स्टॉप लॉस कहाँ रखेंगे, आपको स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा 24,220 के आसपास का। तो ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा 230 के आसपास का स्टॉप लॉस कर देते हैं। और फिर इसके बाद में आपका टारगेट, कल का टारगेट थोड़ा एग्रेसिव देंगे 23,450 के आसपास का। तो ये आपके लिए अच्छा ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी रहेगा कल भी, अगर आप शॉर्ट कर सकें तो आप पर मार्केट का डायरेक्शन जरूर देखना दोस्तों। जब भी आप काम करते हैं, मार्केट जब खुला हुआ है तो आपको देखना है कि मार्केट कैसा काम कर रहा है, क्या यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश करेगा, अगर हाँ तो आपको उसी हिसाब से अपना पोजीशन लेना है, तब आप शॉर्ट मत कीजिएगा अगर आपको ऊपर जाने का लग रहा है। पर अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मार्केट नीचे जाएगा, मार्केट खुलने के बाद मार्केट नीचे की तरफ को रेजिस्टेंस दिखा, नीचे की तरफ को जाता है, तब आप शॉर्ट कीजिएगा। आपको बहुत बड़ी रेंज दी है, करीब करीब आपको 500 पॉइंट की रेंज है, कम से कम 300-400 पॉइंट तो आपको मिल ही जाने चाहिए इस bank Nifty में कल को हमारे हिसाब से। तो अपना इंक्रीमेंटल प्रॉफिट घर पे लेते आइएगा, ये एक अच्छा सलाह रहेगी हमारे हिसाब से। ओके दोस्तों, और प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपने जो हमारा वीकेंड का वीडियो था उसको देखकर कुछ पैसा कमाया कि नहीं कमाया है। अपना समय देने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, हम आपके बहुत आभारी हैं। हम आशा करते हैं आप सीख पा रहे हैं हमारे चैनल पर। हमारे चैनल का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव सीखना है। अगर कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे आपको वीडियो बनाना है तो कमेंट सेक्शन में डालिए। हमने आस्क यू सीरीज क्वेश्चन शुरू की है जिसमें आपको हेल्प करेंगे आगे सीखने के लिए। मैं आशा करता हूं जो चार वीडियो गूगल ने आपके डिजिटल प्रोफाइल को देखकर और साथ में आपकी यूट्यूब हिस्ट्री को देखकर सेलेक्ट किए हैं, ये इनमें से आप कोई भी पसंद आएगा, go ahead and click them, ताकि हमें पता लगे कि आप क्या कर रहे हैं, कैसे आपको हमारा चैनल पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और अगर किसी वजह से आपने अभी तक क्लिक नहीं किया है तो प्लीज़ हमें फीडबैक ज़रूर बताइएगा कि चारों वीडियो में से अगर आपको कोई वीडियो पसंद नहीं आया है तो बताइए आपको क्या वीडियो देखना है, ताकि हम उसके हिसाब से आपको बेटर सर्व कर सकें। अपना समय देने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।